आज के इस आधूनी क्यूब में हम सभी लोग मोबाइल कम्प्यूटर इंटरनेट से पूरी तरह से जुड़ चुके हैं यानि कि टेजी से भरतीवी इस टेक्नलोजी ने दुनिया को बहुत ही छोटा कर दिया है टेजी से भरतीवी टेक्नलोजी मैंने इसलिए कहा क्योंकि हम जानते हैं आज सिर 20-40 साल पहले मोबाइल फोन महसे कलपना हुआ करते थे लेकिन आज वह कलपना सच हो चुकी है टेक्नलोजी के छेतर में भरतीवी ये स्पीड वाकी देखने लायक है यानि कुल मिलाकर मैं अगर थोड़े शब्दों में कहूँ तो पिछले 50 सालों में हमने इतनी जादा तरक्की कर ली है जो कि हमने 1000 सालों में भी नहीं की थी तो आज हम ऐसे ही कुछ फीचर टेक्नलोजी के बारे में बात करेंगे जिस पर आज के साइंटिस्ट तेजी से काम कर रहे है जो अभी तो सोचने में लगता है कि मुश्किल है लेकिन हो सकता है बहुत जल्द कुछ इसी परकार की टेक्नलोजी को अपने हाथों से इस्तिमाल कर पाएं जैसे कि मैं बात करूं मशीन या रोबोट की अब ये तो आम बात है चाइना और जपैन में रोबोट का विश्कार बहुत पहले ही हो चुका है और वहाँ के कुछ लोग पैट की जगापर रोबोट रखते हैं अपने साथ तो फ्यूचर में ये रोबोट या कहों मशीन इतनी जादा एडवांस हो जाएंगी कि ये हमारी बातों को समझ पाएंगी और उसे याद भी रख पाएंगी और शाहिद ये कहना गलत नहीं होगा इंसान शादी की जगापर रोबोट को अपने साथ में रखे और रोबोट वो सारे काम कर पाएगा जो इंसान कर पाता है जिसका थोड़ा बहुत नमूना तो हम देखी पा रहे हैं आज कल के Android phone में कुछ applications ऐसी हैं जिने हम use करते हैं जैसे कि आपने OK Google तो सुनाई होगा और Google Pixel के कुछ phones में भी ये technology आई है जिसे Google Assistant के नाम से जानते हैं अब ये इतना जाता fast कर दिया गया है कि मानो अगर आप कोई चीज भूल जाते हो जैसे कि password, ease या कुछ भी वो आप अपने Google Assistant को बता दो तो वो आपके लिए ये सारी बातें याद रखेगा और ज़रूरत पढ़ने पर आपको बता देगा जब आप भूल जाओगे घबराये मत, ये secure भी उतना ही है क्योंकि Google Assistant सिर्फ आपकी voice को ही पैचानेगा और आपको ही वो सारे secret बताएगा जो आप जानना चाते हैं लेकिन दोस्तो परसनली इसका एक नुकसान भी है, जैसे पहले के समय में हम mobile number ज़्यादा याद रख पाते थे लेकिन आज के समय में हम mobile number याद नहीं रखते क्योंकि वह याद रखने वाली सबी चीजे या तो हम cloud पे safe कर देते हैं या फिर अपने mobile में safe कर लेते हैं तो दोस्तो आप मुझे comment में लेकर जरूर बताना कि क्या ये technology हमारे इंसानी दिमाग के लिए अच्छी है या फिर कहीं न कहीं हम गलत दिशा की ओर जा रहे हैं अब बात करते हैं nanobots की या कहें nanochips की ये future में इतने छोटे हो जाएंगे जो injection के जरीए आपकी body के अंदर inject किये जा सकेंगे और ये future concept नहीं है ये technology बना ली गई है medical science इस पर तीजी से काम कर रही है यानि कि आपके शरीद में कोई भी खतरनाक बीमारी जैसे cancer तो ये nano chips आपकी body के अंदर blood के अंदर मिलकर cancer जैसी बीमारियों के किटानों को फॉरण खत्म कर देंगी जिसके लिए आपको medical के लंबे treatment का इंतिजार नहीं करना होगा तो यह कहना गलत नहीं होगा कि हमारा आज का इंसान 60-70 साल तक जी पाता है यानि कि average age आज के इंसान की 60-70 साल है तो future में human की average age 200-500 साल तक भी हो सकती है क्योंकि medical science में जो सिर्फ महज कलपना ही था वो आज धीरे-धीरे सच होता जा रहा है कहें वो 60-70 साल के बाद तक young दिखना हो या फिर physically fit रहना यह सब कुछ technology के जरीए possible होता जा रहा है तो दोस्तो बस आज के इस episode में इतना ही मैं उमीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा अगर आया है तो लाइक करें और अगर आप चाहते हैं कि मैं ऐसे ही कुछ future concept आपके सामने रखूँ कि हमारे आने वाला future technology के दोर में किस तरह का होगा तो मुझे comment में लिखकर जरूर बताईएगा और अगर ये चनल आप पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चनल को subscribe करना ना भूलिए क्योंकि मैं हर तरह की tech related जानकारी आप लोगों के लिए लाता रहता हूँ तो मिलते हैं अगले update में तब तक के लिए बाबाई